तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से STUDY SKILL CENTER के इस YouTube चैनल पर। HP Police constable की हमारी जो मॉक टेस्ट सीरीज़ चली हुई है उसमें आज जो हमारा मॉक टेस्ट नंबर 11 हम करेंगे दोस्तों। इससे पहले भी मैं 10 mock test HP Police constable के रिटन एग्जाम को लेकर बना चुका हूं। अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर उन वीडियोस को देखें। तो दोस्तों आज का जो हमारा मॉक टेस्ट है इसमें जो आपके टोटल क्वेश्चन रहने वाले हैं तो 56 क्वेश्चन का ये टोटल आपका मॉक टेस्ट है। इसमें जो आपका टाइम रहेगा तो आपने कोशिश करना है कि 30 मिनट से कम समय में इस मॉक टेस्ट को आपने ख़त्म करना है। तो आज का जो हमारा मॉक टेस्ट है कुछ इस प्रकार है। तो जीके के इसमें 16 क्वेश्चन है, हिंदी के 16 क्वेश्चन है, इंग्लिश के भी इसमें 16 क्वेश्चन है और जनरल साइंस के आपके इसमें 8 क्वेश्चन दोस्तों रहेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हमारा मॉक टेस्ट। दोस्तों अगर आप चैनल में नए जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले हर वीडियो का मॉक और हर मॉक टेस्ट का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का हमारा मॉक टेस्ट। तो दोस्तों वीडियो के एंड में अपना जो स्कोर है वो ज़रूर कमेंट करिएगा और अपनी फीडबैक भी ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा जो मॉक टेस्ट। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है वो है, साल 2021 में भारतीय वायुसेना के 27वें प्रमुख का कार्यभार संभाला। तो दोस्तों आपके पास जो ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर वो है आर के भदौरिया, ऑप्शन बी है आपका वीरेंद्र सिंह धनोवा और ऑप्शन सी है आपका वो है विवेक राम चौधरी और ऑप्शन डी है मनोज मुकुंद नरवणे। तो इसका जो सही आंसर रहेगा, I hope आपने जो आंसर है वो दिमाग में सोच लिया होगा या कहीं लिख लिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा विवेक राम चौधरी, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। दोस्तों विवेक राम चौधरी जो है 2021 में भारतीय वायुसेना के जो 27वें प्रमुख जो है चुने गए। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है, हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किस वर्ष आरंभ की गई थी? तो ग्राम जो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो हिमाचल प्रदेश में शुरू की गई थी दोस्तों, आपके पास जो ऑप्शन है वो है उन्नीस सौ चौरानवे में, आपके पास ऑप्शन बी है 1999, ऑप्शन सी है 2004 और ऑप्शन डी है आपका वो है 2005। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी 1999 में दोस्तों स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना जो है शुरू की गई थी। और ये जो योजना शुरू की गई थी ये प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी, अटल बिहारी वाजपेयी उस समय प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना शुरू की गई थी 1999 में। तो ऑप्शन बी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 का विषय क्या था? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस दोस्तों जैसा कि आपको पता है प्रत्येक वर्ष ये 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। तो 2021 में जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया उसका जो विषय था, आपके पास ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर। आपका फर्स्ट ऑप्शन है योग और विज्ञान, ऑप्शन बी है आपका कोविड के बीच योग, ऑप्शन सी है आपका योग फॉर वेलनेस और ऑप्शन डी है योग फॉर वर्ल्ड। तो इसका जो सही आंसर रहेगा आपका वो रहेगा option C yoga for wellness. दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो कि 21 जून को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, 2021 का विषय था। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित भारत में तांबे की प्रसिद्ध खान है। तो तांबे की प्रसिद्ध खान दोस्तों आपके पास चार ऑप्शन है, तारापुर, ऑप्शन बी है खेतड़ी, ऑप्शन सी है डिगबोई और ऑप्शन डी है आपका उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों, जो तांबे की प्रसिद्ध खान, जो तांबे के लिए प्रसिद्ध जगह है भारत में, वो है खेतड़ी। दोस्तों खेतड़ी राजस्थान में ये जगह पड़ती है, खेतड़ी राजस्थान, और ये तांबे के लिए प्रसिद्ध खान है भारत में। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान निम्नलिखित में कौन भारत का गवर्नर जनरल थे? तो अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था तो उस समय भारत के जो गवर्नर जनरल थे, तो आपके पास ऑप्शन है वो है लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी है लॉर्ड एल्गिन, ऑप्शन सी है आपका लॉर्ड डलहौजी और ऑप्शन डी है लॉर्ड एल्बनरो। तो इसका जो सही आंसर रहेगा तो वो रहेगा ऑप्शन ए लॉर्ड कैनिंग है। दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उस समय भारत के जो है गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कैनिंग। तो ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है भारत में किस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? दोस्तों भारत में जो राज्यों में जो विधानसभाएं होती हैं उनमें जो अधिकतम संख्या हो सकती है वो कितनी हो सकती है? तो आपके पास जो ऑप्शन है वो है 400, 500, 450 या 550। दोस्तों तो आपके पास जो इसका राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी 500। दोस्तों अधिकतम संख्या किसी भी राज्य के विधानसभा में रह सकती है। तो दोस्तों मैं अगर वर्तमान में बात करूं तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक 403 विधानसभा की सीटें हैं, जो कि भारत में सबसे ज़्यादा विधानसभा क्षेत्रों वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है वर्तमान समय में लोकसभा की कितनी सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं? तो अनुसूचित जाति के लिए लोकसभा की जो कितनी सीटें आरक्षित है, तो आपके पास ऑप्शन है 71, ऑप्शन बी है 75, ऑप्शन सी है 77 और ऑप्शन डी है 84। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी चौरासी, एटी फोर। दोस्तों ये अनुसूचित जाति के लिए लोकसभा में ये जो सीटें हैं आरक्षित हैं, चौरासी सीटें लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। दोस्तों जो एसटी के लिए भी जो पिछली बार पुलिस में क्वेश्चन पूछा गया था, तो एसटी के लिए जो आरक्षित सीटें हैं वो है सैंतालीस और एससी।
जो अनुसूचित जाति के लिए जो सीटें हैं वो है 84। तो ये ऑप्शन डी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है फेसबुक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आपके पास ऑप्शन है वो है शिकागो, कैलिफोर्निया, न्यूयॉर्क या मियामी। दोस्तों इसका जो राइट आंसर रहेगा तो फेसबुक का जो मुख्यालय है वो है option B California, option B रहेगा इसका राइट आंसर। दोस्तों फेसबुक के जो संस्थापक हैं वो है मार्क जुकरबर्ग, तो ऑप्शन बी रहेगा इसका राइट आंसर कैलिफोर्निया। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना पुस्तकालय कौन सा है? तो आपके पास जो ऑप्शन है वो है राज्य पुस्तकालय शिमला, ऑप्शन बी है मोतीलाल नेहरू केंद्रीय पुस्तकालय सोलन, ऑप्शन सी है महिमा पुस्तकालय सिरमौर और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश का जो सबसे पुराना पुस्तकालय है वो है महिमा पुस्तकालय सिरमौर, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। दोस्तों महिमा पुस्तकालय सिरमौर जो है दोस्तों 1930 में इस पुस्तकालय का निर्माण किया गया था। राजा जो सिरमौर के जो राजा थे अमर प्रकाश, उन्होंने दोस्तों अपनी पुत्री के नाम पर, उनकी पुत्री का नाम था महिमा, तो उन्होंने अपनी पुत्री के नाम पर इस पुस्तकालय का निर्माण करवाया था, जो कि हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना पुस्तकालय महिमा पुस्तकालय नाहन सिरमौर में दोस्तों ये स्थित है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में किस जिले की महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार किस जिले की जो महिला साक्षरता दर सबसे कम है? तो आपका ऑप्शन है चंबा, लाहौल स्पीति, ऊना या कांगड़ा। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए चंबा में। दोस्तों चंबा की जो साक्षरता दर है वो सबसे कम है। अगर आपसे महिला साक्षरता दर भी पूछा हो दोस्तों तो महिला साक्षरता दर भी चंबा की सबसे कम है। तो चंबा की जो साक्षरता दर है वो है 73.19% दोस्तों, जो कि हिमाचल प्रदेश में सबसे कम साक्षरता वाला जिला है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण है? तो आपके पास जो ऑप्शन है 33%, 30%, 25% या 50%। दोस्तों पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए जो हिमाचल प्रदेश में आरक्षण है वो है 50%, ऑप्शन डी रहेगा इसका राइट आंसर। दोस्तों इससे पहले ये महिलाओं के लिए जो पंचायती राज में आरक्षित जो सीटें होती थी वो 33% आरक्षण होता, लेकिन अब इसे 50% कर दिया है। दोस्तों तो कई बार क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि भारत का ऐसा पहला कौन सा राज्य था जिसने पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए 50% आरक्षण किया था? तो दोस्तों वो था बिहार। तो बिहार दोस्तों भारत का पहला राज्य था जिसने पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए 50% आरक्षण किया था। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है किस बैंक की हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक शाखाएं हैं? तो आपके पास ऑप्शन है State Bank of India, option B है पंजाब नेशनल बैंक और ऑप्शन डी है आपका हिमाचल प्रदेश राज्य सहकारी बैंक और ऑप्शन डी है यूको बैंक। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा हिमाचल प्रदेश राज्य सहकारी बैंक। दोस्तों जो स्टेट कोऑपरेटिव बैंक है उसकी शाखाएं हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक है, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा वो है हिमाचल प्रदेश के कुल भूमि का कितना प्रतिशत कृषि योग्य है? तो हिमाचल प्रदेश का जो कुल क्षेत्रफल है दोस्तों आप सभी को पता है वो पचपन हजार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर हिमाचल प्रदेश का कुल क्षेत्रफल है। तो इसमें जो कृषि योग्य जो क्षेत्रफल है वो कितना प्रतिशत है? तो आपके पास ऑप्शन है अठारह दशमलव दो प्रतिशत, तेरह दशमलव आठ प्रतिशत, पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत और ऑप्शन डी है आपका वो है दस दशमलव चार प्रतिशत। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन डी दस दशमलव चार प्रतिशत। दोस्तों जो क्षेत्रफल है हिमाचल प्रदेश का वो कृषि योग्य है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है हिमाचल प्रदेश के फ्रंटियर गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो फ्रंटियर गांधी के रूप में जाना जाता है दोस्तों आपके पास ऑप्शन है बाबा कांशीराम, भज्जूराम, पंडित पदमदेव और बाबा भलकूराम। तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा ऑप्शन बी भज्जूराम को दोस्तों फ्रंटियर गांधी के नाम से जाना जाता है। अगर मैं बाबा पहाड़ी सॉरी कांशीराम की बात करूं तो उन्हें पहाड़ी गांधी के नाम से जाना जाता है और पंडित पदमदेव को कविराज के नाम से जाना जाता है। और जो भालखूराम वो थे दोस्तों जिन्होंने जो शिमला कालका जो रेलवे लाइन का जब निर्माण किया जा रहा था उन्होंने छड़ी के द्वारा सर्वे करवाया था, तो बाबा भालखूराम वो थे। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है साचा चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो आपके पास ऑप्शन है कुल्लू, कांगड़ा, चंबा या शिमला। दोस्तों जो साचा चोटी है हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है। ऑप्शन ए रहेगा इसका राइट आंसर। धौलाधार पर्वत श्रृंखला में ये चोटी साचा चोटी स्थित है और जिला कुल्लू में स्थित है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में जो दिन मनाया जाता है आपके पास ऑप्शन है दो अक्टूबर, चौदह नवंबर, इकतीस अक्टूबर या तेईस दिसंबर। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी इकतीस अक्टूबर दोस्तों जो है राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन दोस्तों जो हमारे सरदार जो वल्लभ भाई पटेल की जो जयंती है तो इसे राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो नेक्स्ट हमारा जो हिंदी का क्वेश्चन है दोस्तों, तो फर्स्ट क्वेश्चन हिंदी का हमारा वो है कुल और कुल युगम का सही अर्थ है। तो कुल और कुल का जो युगम का सही अर्थ है आपका ऑप्शन है परिवार, योग, परिवार, ढंग, किनारा, ठंडा या वंश या किनारा। तो दोस्तों यहाँ जो कुल और कुल युगम का जो सही अर्थ है वो है ऑप्शन डी, एक जो कुल है उसका जो ये है वंश और दूसरा जो कुल होता है वो है किनारा। तो वंश और किनारा इसका सही अर्थ होता है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है इनमें कौन सी वर्तनी शुद्ध है? तो यहाँ तुष्टिकरण जो शब्द है इसकी वर्तनी आपसे पूछी गई है। तो आपके पास जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें जो शुद्ध वर्तनी है तुष्टिकरण की दोस्तों वो है ऑप्शन ए तुष्टिकरण, इस तरह से लिखा जाता है। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट एक और शुद्ध वर्तनी है हमारे अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति की जो शुद्ध वर्तनी हमसे पूछी गई है तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो रहेगा ऑप्शन सी होगा इसका सही आंसर, अतिशयोक्ति होगा इसका राइट आंसर, शुद्ध वर्तनी। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है मुहावरे।
मुंह से दूध टपकना मुहावरे का सही अर्थ है। तो मुंह से दूध टपकना मुहावरे का जो सही अर्थ है, आपके पास चार ऑप्शन है, लालची होना, मधुर वचन बोलना, नासमझ होना, चेहरे से भोलापन झलकना। तो इसका जो सही आंसर रहेगा मुंह से दूध टपकना होता है, ना समझ होना, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है शैतान की आंत मुहावरे का अर्थ है। तो शैतान की आंत मुहावरे का अर्थ है, आपके पास जो चार ऑप्शन है वो है अत्यंत धृत व्यक्ति, ऑप्शन बी है अत्यंत नगण्य वस्तु, ऑप्शन सी है बहुत लंबी वस्तु और ऑप्शन डी है अत्यंत लाभदायक वस्तु। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा इस मुहावरे का शैतान के अंत वो रहेगा बहुत लंबी वस्तु, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वह शुद्ध वाक्य है। तो आपके पास चार वाक्य दोस्तों दिए गए हैं, इनमें अपने शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। तो ऑप्शन ए है आप, आपके पास कई पुलिस के कर्मचारियों की गिरफ्तारी हुई, तो ऑप्शन बी है विदुषी स्त्री का सम्मान करना चाहिए और ऑप्शन सी है आपका शरीर पर कई अंग होते हैं और ऑप्शन डी है आपका ये सभी। तो इसका जो शुद्ध वाक्य है दोस्तों इनमें वो है ऑप्शन बी आपका विशुद्ध विदुषी स्त्री का सम्मान करना चाहिए। दोस्तों विदुषी जो होता है विद्वान का स्त्रीलिंग होता है, तो विदुषी स्त्री का सम्मान करना चाहिए, इसमें शुद्ध वाक्य है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है नेहा गाना गा रही है, वाक्य में कौन सा काल है? तो आपका ऑप्शन है वो है आसन्न भूतकाल, ऑप्शन बी है संदिग्ध भूतकाल और ऑप्शन डी है आपका अपूर्ण भूतकाल और ऑप्शन डी है हेतु हेतु मद भूतकाल। तो नेहा गाना गा रही थी वाक्य में जो काल है दोस्तों वो है अपूर्ण भूतकाल, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर अपूर्ण भूतकाल। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है अन्वय का संधि विच्छेद है। तो अन्वय का जो संधि विच्छेद है आपके पास ऑप्शन है वो है अनु जमा आय, ऑप्शन बी है अनु जमा आय और ऑप्शन डी है अनु जमा आय और ऑप्शन डी है आपका अनु जमा आय। तो इसका जो सही आंसर रहेगा अन्वय का जो संधि विच्छेद ऑप्शन ए रहेगा दोस्तों अनु जमा आय। दोस्तों इसमें जो स्वर संधि का जो भेद है यण संधि जिसमें लगा हुआ है दोस्तों, जिसमें अगर उ के बाद आपके पास यदि अ आता है तो इसका जो बन जाता है दोस्तों व बन जाता है, तो अन्वय होगा इसका सही, अन्वय का जो सही संधि विच्छेद अनु जमा आय। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वह है जड़ का विलोम शब्द है। तो जड़ का विलोम शब्द है आपका चार ऑप्शन दिए है निर्मल, वेजड़, समूल या चेतन। तो जड़ का दोस्तों जो विलोम शब्द होता है वो होता है चेतन, ऑप्शन डी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट जो हमारा एक और विलोम शब्द है वो है आकीर्ण का विलोम शब्द है। तो आकीर्ण का जो विलोम शब्द है दोस्तों वो है संकीर्ण, विकीर्ण, प्रकीर्ण और विस्तृत। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन बी विकिरण। दोस्तों आकीर्ण का जो है सही विलोम शब्द रहेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है धरती का पर्यायवाची शब्द है। तो आपका ऑप्शन है वो है चंचला, विपुला, सरसी या अचला। तो धरती का जो पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है ऑप्शन डी अचला, धरती का पर्यायवाची शब्द है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है अंत का पर्यायवाची शब्द है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, फल, फासला, अवसान या पट। दोस्तों तो अंत का जो अंत का अर्थ होता है समाप्ति, तो इसका जो सही विलोम शब्द रहेगा वो रहेगा अवसान, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हो के लिए एक शब्द है। तो जिसके हस्ताक्षर नीचे अंकित हो उसके लिए एक शब्द है अधो हस्ताक्षर, ऑप्शन बी है अधो हस्ताक्षर कर्ता, ऑप्शन सी है आपके पास वो है हस्ताक्षरित और ऑप्शन डी है अनुमोदक कर्ता। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा अधो हस्ताक्षर कर्ता, ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है धर्माधर्म में समास बताइए। तो धर्माधर्म में जो समास है आपके पास ऑप्शन है तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास या बहुव्रीहि समास। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी द्वंद्व समास होता है दोस्तों धर्माधर्म में। धर्माधर्म में जब हम विग्रह करते हैं दोस्तों वो होता है धर्म और अधर्म। तो धर्म और अधर्म दोस्तों जब समास का हम विग्रह करते हैं तो बीच में इस तरह के और अथवा या इस तरह के जब बीच में योजक आते हैं तो वो होते हैं द्वंद्व समास। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है समस्या अत्यंत कठिन है में रेखांकित शब्द है। तो समस्या अत्यंत कठिन है तो अत्यंत जो है रेखांकित जो शब्द किया गया है वो है, तो आपके पास ऑप्शन है विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया या प्रविशेषण। तो जो समस्या अत्यंत कठिन है में जो रेखांकित शब्द है अत्यंत, तो वो है प्रविशेषण, ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर। दोस्तों प्रविशेषण वो होते हैं जो विशेषण की भी विशेषता को प्रकट करे। तो विशेषण की विशेषता, विशेषण यहाँ कठिन है तो यहाँ कठिन की विशेषता को प्रकट किया जा रहा है कि समस्या कठिन तो है लेकिन कितनी, अत्यंत कठिन। तो यहाँ विशेषण की जब विशेषता को प्रकट किया जाता है तो वो होते हैं प्रविशेषण, ऑप्शन डी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा जो लास्ट हिंदी का क्वेश्चन है वह है शूर की भाववाचक संज्ञा है। तो शूर की जो भाववाचक संज्ञा है आपके पास ऑप्शन है शौर्यता, शूरपन, शौर्य या शूरवीरता। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी शौर्य होती है शूर की दोस्तों भाववाचक जो है संज्ञा। तो नेक्स्ट हमारा अब ENGLISH का पोर्शन है, तो चलते हैं ENGLISH के सेक्शन की तरफ। तो ENGLISH का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो है चूज द सिनोनिम। तो इसमें जो आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है सिनोनिम है वो है ऑस्पिशियस। दोस्तों ऑस्पिशियस का जो सिनोनिम रहेगा तो आपके पास ऑप्शन है फेवरेबल, ऑप्शन बी है सस्पिशियस, ऑप्शन सी है आपका प्लेफुल और ऑप्शन डी है हैपलेस। तो दोस्तों ऑस्पिशियस का जो सही जो सिनोनिम रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए फेवरेबल। दोस्तों फेवरेबल इसका राइट आंसर। ऑस्पिशियस का जो अर्थ होता है दोस्तों वो होता है लाभ, लाभ होना या लाभ। तो फेवरेबल का भी अर्थ होता है दोस्तों, ये इसका जो है सिमिलर मीनिंग है फेवरेबल। तो नेक्स्ट हमारा जो सिनोनिम है वो है असरेशन, ठीक है दोस्तों, तो जो ये हमारा जो क्वेश्चन है वो है असरेशन का सिनोनिम या सिमिलर मीनिंग है, तो आपके पास इसके ऑप्शन है वो है डिस्कशन, रिजेक्शन, डिक्लेरेशन या कंटिन्यूएशन। तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों असरेशन का वो रहेगा आपका, अ, जो सिनोनिम रहेगा वो रहेगा डिक्लेरेशन, ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। तो असरेशन का अर्थ जो होता है वो होता है डिक्लेरेशन, जो इसका सिमिलर मीनिंग होता है। तो नेक्स्ट है वो हमारा चूज द एंटोनियम। तो एंटोनियम हमारा जो क्वेश्चन है वो है टीम्ड। टीम्ड दोस्तों, टीम्ड का अर्थ होता है डरपोक। तो डरपोक, तो टीम्ड का जो एंटोनियम होगा जेंटल, टायर्ड, ब्रेव या स्निक। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी, ब्रेव होगा टीम्ड का जो एंटोनियम। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है अम्बेडमेंट। अम्बेडमेंट का जो सिनोनिम होगा वो होगा करेक्शन, पोलराइज्ड, इंप्रूवमेंट या वर्जनिंग। तो इसका जो सही जो एंटोनियम रहेगा वो रहेगा वर्जनिंग। तो अम्बेडमेंट होता है दोस्तों किसी चीज़ में संशोधन करना, तो इसका जो सही एंटोनियम रहेगा वो रहेगा वर्जनिंग, मतलब वर्जनिंग मतलब बिगाड़ना, बिगड़ना। तो इसका ऑप्शन डी रहेगा राइट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा वो है one who abandon his religious faith. तो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है one who abandon his religious faith. इसमें जो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन होगा वो होगा एपोस्टेट, प्रोस्टेट, प्रोफेन या एग्नोस्टिक। तो इसका जो सही आंसर रहेगा one who abandon his religious faith, option A apostate होगा इसका राइट आंसर। एपोस्टेट का अर्थ होता है दोस्तों धर्म त्यागी, मतलब जो अपने धर्म के मार्ग से विचलित हो गया और धर्म, धर्म भ्रष्ट भी हम इसको कह सकते हैं। एपोस्टेट ऑप्शन ए रहेगा इसका सही आंसर। तो नेक्स्ट एक और जो हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वो है a person who waste his money on luxury. A person who waste his money on luxury के लिए एक शब्द है, तो आपके पास ऑप्शन है वो है एक्सटेम्पोर, ऑप्शन बी है एक्स्ट्रावेजेंट, ऑप्शन डी है निम्फ और ऑप्शन डी है सर्च। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा दोस्तों वो रहेगा ऑप्शन बी एक्स्ट्रावेजेंट, हम जिसको हम कहते हैं a person who waste his money on luxury, मतलब जो फिजूल खर्ची जो करता है एक्स्ट्रावेजेंट उसको कहा जाता है। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है find the correct spelled word. तो हमने जो आपके पास चार ऑप्शन दिए तो इसमें अपने एक्सेलरेशन का जो करेक्ट स्पेलिंग जो देखनी है तो वो रहेगी ऑप्शन डी होगी एक्सेलरेशन की correct spelling, A double C E L E R A T I O N, acceleration का जो करेक्ट स्पेलिंग है। तो नेक्स्ट दोस्तों एक और हमारा जो स्पेलिंग करेक्शन का है तो आपके पास चार ऑप्शन जो दिए गए हैं, यहाँ सैटेलाइट का स्पेलिंग आपसे पूछा गया है, तो इसमें जो सैटेलाइट का जो करेक्ट स्पेलिंग होगा वो होगा ऑप्शन सी होगा इसका right answer, S A T E double L I T E होगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो choose the most appropriate meaning of the idioms. तो इडियम्स हमारे पास दिया हुआ है वो है the cry wolf. The cry wolf, तो आपके पास जो चार ऑप्शन है वो है to listen, eagerly, option B है to give false alarm alarm to, option C है टू टर्न पेल और ऑप्शन डी है टू कीप ऑफ स्टार्वेशन। तो इसका जो सही आंसर रहेगा टू क्राई वोल्फ का वो रहेगा to give false alarm, option B रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक और इडियम है वो, वो है a black sheep. A black sheep के चार ऑप्शन आपके पास जो दिए गए वो है an unlucky person, a lucky person और एन अगली पर्सन और अ डिफरेंट पर्सन। तो अ ब्लैक शीप होता है दोस्तों बिल्कुल जो डिफरेंट होता है सब में, तो a different person option D रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट है वो है फाइंड द एरर क्वेश्चन है, my neighbour had a hundred sheeps. तो इसमें आपने जो देखना है कि एरर इसमें, इसमें किस पार्ट में एरर है इस सेंटेंस के, तो आपके पास जो ऑप्शन है वो है my neighbour had a hundred sheeps. तो इसका जो सही आंसर रहेगा, जो एरर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी शिप्स। दोस्तों शिप्स नहीं होता हमेशा, जो शिप लिखते हैं तो इसको एस एच डब्ल्यू पी ही लिखते हैं, एस इसमें नहीं होगा, तो ऑप्शन जो डी होगा वो होगा इसका इनकरेक्ट पार्ट। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है he has dash people visiting him at his house because he fear it will cause discomfort to neighbours. तो इसमें जो आपने ब्लैंक करना है वो है आपका, आपके पास ऑप्शन है कट, कर्टाइल्ड, ऑप्शन बी है रिक्वेस्टेड, ऑप्शन सी है स्टॉप्ड और ऑप्शन डी, डी है आपका वार्न। तो इसमें जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा option C stopped. He has stopped people visiting him at his house because he fears it will cause discomfort to neighbours. तो ये ऑप्शन सी रहेगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है the boy laughed at the beggar change into passive voice. The boy laughed at the beggar, इसमें जो हमने पैसिव वॉइस में इसको चेंज करना है तो आपके पास जो इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों the boy laughed at the beggar change into passive voice में अब जिसको कन्वर्ट करेंगे तो वो बनेगा the beggar was laughed at by the boys, option D रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, वो है kites dash by children, adult girls and boys in India. तो इसका जो आपके पास चार ऑप्शन है are fly, flown, are flown या फ्लाइंग। तो इसका सही आंसर रहेगा option C are flown. Kites are flown by children, adult girls and boys in India are flown होगा इसका सही आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है the boy was cured dash typhoid. तो इसका जो आपकी आपने प्रेपोजिशन दोस्तों फिलअप करना है, आपके पास ऑप्शन है फ्रॉम, ऑफ, फॉर या थ्रू। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा option B of. The boy was cured of typhoid, cured of होता है दोस्तों, ऑप्शन बी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है माई आंट और my uncle dash arriving by train today. तो इसमें जो आपने करेक्ट जो वर्ब भरना है वो है हेल्पिंग वर्ब है आर इज़ एम और हैव. तो इसमें जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा option B is my aunt और my uncle is arriving by train today, option B रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा जनरल साइंस के आठ क्वेश्चन है वो है, फर्स्ट क्वेश्चन है डॉब्सन इकाई किसके मापन के लिए बनाई जाती है? तो डॉब्सन इकाई जो बनाई जाती है आपके पास ऑप्शन है ओजोन के घनत्व को मापने के लिए, मिट्टी मृदा के तत्वों को मापने के लिए, रेडिएशन को मापने के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो डॉब्सन जो इकाई है दोस्तों वो उससे मापा जाता है ओजोन घनत्व, ऑप्शन ए रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट है अग्निशामक के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो अग्निशामक के रूप में जो गैस का प्रयोग किया जाता है दोस्तों आपके पास ऑप्शन है carbon dioxide, carbon monoxide, carbon sub dioxide और सल्फर डाइऑक्साइड। तो इसका जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए रहेगा कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन ए रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो है प्रेशर कुकर में चावल जल्दी पकता है क्योंकि आपके पास ऑप्शन है इनमें इसमें से भाप निकल जाती है, ऑप्शन बी है यह उष्मा ऊर्जा को आसानी से निकलने नहीं देता, ऑप्शन सी है उच्च दाब चावल के दोनों की कड़ी परत को दलन कर देता है और ऑप्शन डी है उच्च दाब जल के क्वथनांक को बढ़ा देता है। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी दोस्तों, प्रेशर कुकर में चावल जल्दी पकता है क्योंकि उच्च दाब के कारण जल के क्वथनांक को दोस्तों यह बढ़ा देता है, ऑप्शन डी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वह है फ्यूज तार किससे बनती है? तो आपके पास ऑप्शन है टीन और तांबे की मिश्र धातु से, टीन और शीशे की मिश्र धातु से, टीन और एल्यूमिनियम की मिश्र धातु से या निकल या क्रोमियम की मिश्र धातु से। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा टीन और शीशे की मिश्र धातु दोस्तों फ्यूज तार बनती है, ऑप्शन बी रहेगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दूध का पीएच मान होता है, तो आपके पास ऑप्शन है 6.1, 6.6, 7.4 या 8। तो दूध का जो पीएच मान होता है वो दोस्तों ऑप्शन बी 6.6 होता है दूध का पीएच मान। तो ऑप्शन नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वह मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है। तो विटामिन ए का जो भंडारण होता है मानव शरीर में वो आपके पास ऑप्शन है यकृत में, त्वचा में, फुसफुस में या वृक्क में। तो वो होता है दोस्तों ऑप्शन ई यकृत यानी लीवर में दोस्तों विटामिन ए का भंडारण स्टोरेज होती है मानव शरीर में। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वह टेटनस रोग के कारण मनुष्य का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो टेटनस जो बीमारी होती है उसके कारण जो हमारा प्रभावित होता है दोस्तों वो होता है तंत्रिका तंत्र, आंत, श्वसन नली या फेफड़े। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन ए तंत्रिका तंत्र टेटनस रोग के कारण दोस्तों प्रभावित होता है, ऑप्शन ए रहेगा इसका राइट आंसर। और लास्ट हमारा क्वेश्चन है जनरल साइंस का वो है पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? तो पोलियो के टीके की जो खोज की थी तो आपके पास ऑप्शन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, जॉन सॉल्क या रॉबर्ट कोच या एडवर्ड जेनर। तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों पोलियो के टीके की खोज की थी John E Salk, option B रहेगा इसका राइट आंसर। तो दोस्तों ये था हमारा आज का मॉक टेस्ट जिसमें हमने 56 टोटल क्वेश्चन डिस्कस किए। तो अपना स्कोर जो है वीडियो के एंड में कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अपने फीडबैक भी शेयर किया जाए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।